हेलो दोस्तों, all in one TET channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अगर आप छत्तीसगढ़ टीईटी परीक्षा में आप शामिल होना चाहते हैं, बैठना चाहते हैं, छत्तीसगढ़ में आप शिक्षक बनना चाहते हैं, तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। दोस्तों इसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको नीचे में मिल जाएगा। साथ में दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जैसे ही आप नीचे में आएंगे दोस्तों आप सभी देख सकते हैं आज शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद छत्तीसगढ़ के अंतर्गत शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी कि टीईटी 2019 का दोस्तों आयोजन किया जा रहा है। और यहाँ पे दोस्तों आप क्लिक करते हैं तो ऑनलाइन आवेदन के लिए पूरी विवरण दोस्तों यहाँ पर दिया गया है। तो चलिए दोस्तों इस पर हम लोग क्लिक कर लेते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं कि एक प्रेस विज्ञप्ति दोस्तों जारी होती है छत्तीसगढ़ टीईटी परीक्षा एग्जाम 2019 को लेकर। दोस्तों जैसे ही आप नीचे में आते हैं दोस्तों आप सभी देख सकते हैं कि आपका जो परीक्षा कंडक्ट होने वाला है 24 फरवरी 2019 को एग्ज़ाम कंडक्ट होगी। दोस्तों परीक्षा जो है दो पालियों में कंडक्ट होगी। प्रथम पाली जो होगी वन टू फाइव में शिक्षक बनने के लिए परीक्षा होगी, जिसके लिए साढ़े नौ बजे से पेपर दोस्तों शुरू होगा। वहीं पे द्वितीय पाली जो सिक्स टू एट के लिए दोस्तों परीक्षा होगी, जो दो दो बजे से दोस्तों शुरू होगी। वहीं दोस्तों आप सभी देख सकते हैं कि इसके लिए ऑनलाइन आवेदन जो किए जाएंगे वो 17 जनवरी 2019 गुरुवार से दोस्तों किया जा रहा है। आज से फॉर्म दोस्तों भरी जा रही है। अगर आप फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं दोस्तों तो आप भर सकते हैं। साथ में ऑनलाइन आवेदन करने का जो आप लास्ट डेट जो है दोस्तों देख सकते हैं 3 फरवरी 2019 तक लास्ट डेट है। दोस्तों रात के 12 बजे तक आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। वहीं पे परीक्षा केंद्र की बात करें तो परीक्षा केंद्र जो है प्रदेश के 27 जिले में बनाई गई है। तो दोस्तों वैसे अभ्यर्थी जो छत्तीसगढ़ में शिक्षक बनना चाहते हैं छत्तीसगढ़ टीईटी में दोस्तों बैठ सकते हैं। इसके लिए आवेदन की जो प्रक्रिया है शुरू हो चुकी है और इसका ऑफिशियल वेबसाइट है जहां पे दोस्तों आप सभी जाकर आवेदन कर सकते हैं। आप सभी देख सकते हैं कि C G Vyapam dot choice dot government dot in. जैसे ही दोस्तों आप लॉगिन करते हैं वेबसाइट पर, जैसे ही आप सर्च करते हैं आपको ऑफिशियल वेबसाइट दोस्तों आपको मिल जाएगी। इसका लिंक जो है दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। साथ में वैसे अभ्यर्थी जो इस परीक्षा में बैठना चाहते हैं आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की जो लास्ट डेट है 3 फरवरी 2019 तक आप आवेदन कर सकते हैं। और इसका परीक्षा जो कंडक्ट होगा दोस्तों 24 फरवरी 2019 को आपका पेपर कंडक्ट होगा।
इसके लिए फ़ी जो है साढ़े तीन सौ रुपया रखा गया है एक पेपर के लिए। तो नेक्स्ट वाले वीडियो में टोटल अपडेट के साथ आप लोगों को बताई जाएगी कि कैसे फॉर्म फिलअप करना है। पूरी अपडेट दोस्तों उस वीडियो में आप लोगों को दी जाएगी। तब तक इस वीडियो में धन्यवाद। साथ में अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बगल में बेल आइकॉन है इसको भी दबा दे ताकि इस तरह की लेटेस्ट अपडेट दोस्तों सबसे पहले आपको मिल सके। तो पूरे वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।